सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और हमारी रेगुलो वीडियोज के लिए बैल आइकन को दबाना ना वोलिए लमश्कार दोस्तों अडिजिटल ब्लॉगर में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे एस्टर डीएम हेल्थकेर आईप्यो की बारे में इस विश्वेशन में अलग अलग मायनों की चर्चा करेंगे कंपनी के बैक्ग्राउंड को देखेंगे कंपनी के आईप्यो समरी के बारे में बात करेंगे फाइनेशल क्या है पियर कंपैरेशन में कहा खड़ा होता है एस्टर डीएम हेल्थकेर आईप्यो की डेट्स क्या है आईप्यो का अबजेक्टिव क्या है और फाइनली अपनी रेक्कमेंडेशन भी बताएंगे इस तो शुरुआत करते हैं कंपनी के बैक्राउंड से अलग लग देशों में मोजूद है 323 establishments है इसकी अब 323 establishments का segregation कुछ इस तरह से है कि जो Gulf countries है Middle East countries है उनमें इनके पास 9 hospitals है 90 clinics और 206 retail pharmacy जो इनके अलग लग ब्रैंट के नाम से चलती है भारत में इनके पास multi specialty hospitals है 10 और साथ clinic और Philippines में भी एक क्लिनिक इन्होंने रीसेंटी establish किया है इसके अलावा और कुछ countries भी है जिनमें इनका जोगरिफिकल प्रेजन्स है भारत में ये कोची कोलापूर कोजी कोडे बैंगलोर विजेवाडा गुंटर हैदराबाद में मौजूद है अब इसके अलावा भी कुछ शहर है लेकिन फस्ट और सेकेंटियर में ये शहर सामने आते हैं भारत में इनका जो हेड़कॉर्टर है वो मुंबई में है पूरी ब्रैंड का ग्लोबली इंप्लॉई बेस बीस हजार इंप्लॉईज का है वहीं इनके पास उसमें से करीब बाइसो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स भी है अब आप उस हिसाब से अं मेडिकल सर्किट अब यह जानना क्यों जरूरी है कि इस कंपनी का CEO कौन है एंडी कौन है बेसिकली इस से आप अधाजार लगा सकते हैं कि जो भी पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं अगर करेंगे तो वो पैसा सही हातों में जा रहा है या नहीं तो इसलिए थोड़ा बहुत अंडर्स्टेरिंग बैक्ग्राउंट उस पटिकलर एंडी सीओ या जो भी मैनेजमेंट है उनका होना भी ज़रूरी है इस पटिकलर ब्रैंड को चलाते हैं डॉक्टर अजाद मूपन यह डॉक्टर खुद भी है और चेयर मैन और मेनजिंग डारेक्टर है इस पटिकलर ब एक ब्रैंड खुद भी बना के चलते हैं इनकी मैनेजमेंट के जो लीडर है कियर आगे बड़े इंडिया में आने वाले कुछ प्रोजेक्ट्स हैं कि मोर और लेस कुछ पैसा उन पर्टिकलर प्रोजेक्ट्स में भी निवेश होगा अब यह दोनों प्रोजेक्ट्स केलेल में मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स हैं और वहीं अगर हम बात करें प्रेजन्स की तो जैसे आपको बताया गया मिडल एस्ट कंट्री एशिया बेसिकली कवर किया है और वहीं इनका प्लैन है आने वाले कुछ सालों में भी आगे बढ़ते हैं और आईप्यों के स्पे पी ओ ओपन होगा रीटेल सब्सक्रिप्शन के लिए चालिस करोड इश्यूज ओवरॉल लेवल पे शेयर्स अवेलिबल रहेंगे बीडिंग के लिए फेस वैल्यू दस रुपे रहेंगा कुछी दिन पहले प्राइस बैंड इसका फानराइस हुआ है इसके बीडिंग करने होगी उसके बाद अब अथातर के मल्टीपल्स में भी लॉट का बीडिंग कर सकते हैं टोटल बीड अबाउंट करीब 14,040 रुपए से 14,820 रुपए की देंज भी रह सकता है डिपेंडिंग के एक्च्वल प्राइस बेंड क्या बनेगा और एक्स्चे में यह पर्टिक्लर स्टॉक जब भी लॉट्च होगा तो फाइनलाइस वहीं पर किया जाएगा 35 परतीशत रिटेल लोकेशन है और ओर इसका आईपियो का साइज है हजार करोड से थोड़ा सा कम 980 करोड रुपए है तो डेफिनेटली वह टॉप आईपियो जमाना जा सकत करोड में 2013 में का रिवेन्यू था 1938.76 करोड तो यह करोड में नंबर से सभी और उसमें से पाइट प्रॉफिट आफ्र टैक्स बना कि क्यामने पॉइंट साथ आट करोड का अगले साल यह जम करके ऑल्मोस्ट डबल हो गया 170.78 करोड पे 93.7 परसे इंब्रूमेंट देखा इन्होंने ओवरोल इयर टू इयर प्रॉफिट में वहीं 2015 में फिर बढ़के यह 272 करोड हुआ 2016 फानेशर यह में इन्होंने फ्रॉफिट में अपना पैसा इंवेस्ट किया नहीं बात बनी और उनको नुक्साल जेलना पड़ा एक्चुली काफी नुक्साल जेलना पड़ा और उस साल का जो प्रॉफिट था वो घटके सिर्फ 8 करोड रह गया यह काफी चिंता जनक बात हो सकती है कुछ लोगों के लिए अगर ऐसे ही R&D करते हैं तो काफी जादा इन्फेक्ट फोकुस चला जाता है और पैट पे अच्छा खासा डिफ्रेंसियेशन देखना क्योंकि इससे पिछले साल में कुछ खास पैट देखा नहीं था तो 272 एक बेंचमार्क बन सकता है फाइनिशल यह 2015-2017 को देखने के लिए 2016 को एक तरह से इग्नोर करना ही बहतर है और और फाइनिशल पिक्चर को जानने के लिए तो थोड़ी बहुत यहां पे डेविएशन से हैं पॉजिटिव सर्टेनी हैं कैर बट यह हर कंपनी के साथ हो सकता है वन ओफ रिस्क लिया इस कंपनी ने और नहीं चला कई बार चलता है अगे बढ दिख रहे हैं कि वो कंपनी अपनी इंडस्ट्री में अपने कॉंपिटिशन के सामने अलगलग मैट्रिस में कहां खड़ी होती है और उसके बेस पे अच्छा कासा एडिया लग सकता है कि एक कंपनी वर्सेज बी कंपनी बहतर है यहां ऐसे कोई मैट्रिस हैं जा प्रू मात खाती है इस पीर कंपैरेजन से पहले यह जानना भी ज़रूरी है कि यह जो स्पेसिफिक मेट्रिक जिस बेस में कंपैरेजन कर रहे हैं उसका मतलब क्या है कि शुरू करके शुरू करेंगे EPS आर्निंग पर शेर यह बताता है आपको कि पोटेंशली कितना प्रॉफिट पर शेर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं as a shareholder उस company से अब इसमें यह भी जाना जुरूरी होता है कि कितने shares outstanding है complete picture देखने के लिए लेकिन फिर भी sense peer-to-peer comparison कर रहे हैं तो किसी ना किसी लेवल पे इसको ग्रेश ही सही लेकिन अच्छा idea आप ले सकते हैं देखेंगे 4.29 EPS as compared to any other company Apollo 15.88 दे रहा है Shelby Hospital's IPO recently launch हुआ है वो 7.16 EPS प्रवाइट कर रहा है तो obviously कुछ खास अच्छी picture नहीं दिखा देती जहां तो बात है EPS की वहीं अगर आप बात करें PE ratio की तो यह आपको बताता है कि कितना पैसा आपको लगाना पड़ेगा ताकि आप company के profit का कुछ हिस्सा कमा स है इसमें कि जितना कम रहेगा PE ratio उतने ही बढ़िया बात है एक investor के लिए तो इस case में अभी तक obviously since हम numbers नहीं देख पाया है company list नहीं होई है तो इसका PE ratio directly हमारे पास नहीं है लेकिन comparative industry है 73.5 प्रवाइट करता है Apollo 76.5 नरायन हुर्दालिया और वहीं पे Healthcare Global Enterprise Limited 85.7 का PE ratio प्रवा इस healthcare यहां पे सामने आता है 19.6 के साथ तो यह है direct competition जहां पे Esther DM Healthcare को अपने आपको बढ़िया प्रूव करना होगा इस industry में फिर बात आती है है RONW return on net worth की बात अब देखिए यह isolation में बिलकुल मत देखिए हमेशा peer comparison में यह specific metric देखिए लेकिन अच्छी बात है 10.59 का RONW प्रवाइट करता है return on net worth प्रवाइट करता है अच्छा लेवल प्रवाइट नंबर जहां तक इस industry की बात करें तो तो यह अभी तक सामने आया है जिसमें एस्टर हेल्थ केर बढ़िया परफॉर्म करता है नायाब लास्ट प्रवाइट वेल्यू को देखना भी जरूरी है अगें इसमें भी आइसलेशन मत कीजिए डैफिनेटली कंपेर करिए बाकी के पियस के साथ और जब आप कंपेर करेंगे तब सामने आईगी असली पिक्चर 281 का अपोलो नैव है तो 120 का देता है फोर्टिस वहीं 47 50 और 30 यहां पर शेल भी मात खा रहा है लेकिन एस्टर डीम हेल्थ केर भी के कुछ खास हालत नहीं है तो सर्टेंडी सिर्फी आर ओंड़ी डर और नेट वर्थ एक अकेला मैट्रिक है जहां पे एस्टर डीम हेल्थ केर एक बड़िया प्रॉपोजिशन दीता है कि भाया हम में इन्वेस्ट कर सकते हो आप बट इन अनी दर आस्पेक्ट चाहे वह EPS हो चाहे वह NAV हो पी रेशियो कुछ दिनों में सामने आ जाएगा आपके तो वह मैट्रिक एक एसे एरिया है जहां पे कुछ नों कुछ ग्रेश पिक्चर सामने आती है कुछ कन्फूजन सामने आती है कि आपको इसमें निवेश्ट करना चाहि अब 22 फरवरी को फाइनलाइज होगा कि आपको यह शेयर मिलता है या नहीं कितने बेट्स आपने कि कितने लौट्स आपने डाले और उसके बेस पे आप लगी हुए थावित या नहीं इनकेस नहीं हुए तो आपको उसी दिन आपके जो आस्पा अमाउंट है वो अन्ब्ल फरवरी 2018 को फिर बात आती है आपका पैसा लगने कहां वाला है जो भी आप इंवेस्ट करेंगे इस पर्टिकलर आई प्यों में तो प्राइमरी रीपेयमेंट और प्रीपेयमेंट और इस जो भी करजे उठाये हैं इस कंपनी ने अलग लग लेवल पे उनका रीपेयमेंट होगा कुछ का प्रीपेयमेंट भी होगा ताकि इंटरस्ट बजाया जा सके मेडिकल उप्रेइब रीपेयमेंट्स खरीदे जाएंगे नए मेडिकल फेसिलिटी बनाई जाएंगी जैसे आपको शुरुआत में बताया कि कोची में दो प्रोजेक्ट्स नए आने वाले हैं मे स्पेसिफाई नहीं किया गया है और इंटर्नल लेवल पर यह इंफ्रमिशन जरूर शेर की होगी इस कंपनी ने लेकिन अभी तक यह कंपनी जब तक लिस्टिट नहीं है तब तक यह इतना लेवल का डीटेल बताना इसको जरूरी नहीं है और फिर फाइनली बात आती है मे रिस्क जरूर उठाया अब देखिए रिस्क इस कंपनी को आगे बना सकता है पीछे भी लेके जा सकता है तो एक वहां पे थोड़ा वद ग्रेश फैक्टर सामने आ सकता है स्पेशली जब आपका खुद का पैसा लगा हो फिर दूसरी चीज है कि जब हमने इनका पियर कंप वर्थ जो भी है वो सेगिमेंट वो पर्टिकुलर मेट्रिक में इनका वैल्यू बैटर था लेकिन बाकी अरियाज में चाहें वो नया हो एपीएस हो वहां पे इनको अभी वी काम करना काफी ज़रूरी है बाइटाइम लॉंग टर्म लेवल के लिए हां फोपली कंपनी के प्लान अच्छे लग रहे हैं तो वहां पे एक ठीक ठाक आपको यह रिटर्न से दे सकते हैं लेकिन शौर्ट टर्म गेंस के लिए यह थोड़ा सा रिस्की है अब जहां तक बात आती है रिस्की तो अगर आप बेसिक से इंटर्मिगीट रिस्क लेवल के प्रेडर है या इ राइफिव लेवल पे या अपने ट्रेनिंग के दोरान तो उस केस में डेपि डॉप्र आइब कर सकते हैं शाहिद अफरिदी कितना इसको लेट गो भी कर सकते हैं यह हमारा रेकमेंडेशन है परसनल सजेशन है बाकी इन्वेस्ट करने से पहले डेफिनेटली आप अपने ब्रोकर या फाइनेशल एडवाइजर से बात जरूर करें हमारा इसमें कोई क्लेव नहीं है अगर आप डीटिल में जानकारी चा है एक या दो दिन में आपका डिमेंट अकाउंट खोला जा सकता है उसके लिए आप अप्लाइए आई प्यों पे क्लिक करें डीटिल दें कॉल बैक रेंज होगा और आपके लिए अकाउंट सेट अप कर दिया जाएगा तो इस वीडियो में पस इतना ही आशा करते हैं कि व हुआ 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 है हुआ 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 है